ओम नमस्षिवाई इस वीडियो के माध्यम से आईए जानते हैं कि शिवजी को क्यों प्रिये है जल अभिशेक, जल अभिशेक और रुदर अभिशेक का क्या है महत्व, विभिन राशियों के अनुसार कैसे कैसे जल अभिशेक करना चाहिए और सावन के महीने में जल अभिश से शुरू हो रहा है, वैसे तो पूरे सावन में शिवजी का जल अभिशेक किया जाता है, इसमें सोमवार का दिन विशेश माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि सावन सोमवार का वरत रखकर शिव का जल अभिशेक और रुदर अभिशेक करने वालों पर महादेव जी की वि शिष्टि की रक्षा की थी लेकिन इतना विष पीने के कारण उन्हें गले में असहनिय दर्द उठा और उनका पूरा गला नीला हो गया जिसी कारण उन्हें नील कंठ भी कहा जाता है इस विष के प्रभाव को कम करने के लिए सबी देवी देफताओं ने उन्हें जल अर्पित किया यही वज़े है कि सावन में शिवलिंग का जल अभिशेक करने का निधान है माना जाता है कि सावन में शुप तितियों पर शिवलिंग पर जल अभिशेक किया जाए तो व्यक्ति के सारे दुख, दोश, रोग दूर हो जाते हैं आईए जान लेते हैं सावन में शिव जी को जल चड़ाने के कुछ नियम पहला जल चड़ाने का पात्र शास्त्रों में बताया गया है कि शिवलिंग पर जल चड़ाने के लिए तामबे, कांसे या चांदी के पात्र सबसे अच्छे माने जाते हैं वहीं दूर चड़ाने के लिए पीतल या चांदी के बरतन का प्रयोग करें शिवलिंग पर जल चड़ाते समय सादक को उत्तर दिशा की और मुख करना चाहिए माना जाता है कि इस दिशा में मुख करके जल अभिशेक करने पर माता पारवती और शिव जी दोनों का ही आशिरवाद मिलता है भोलेनाथ को जल अरपिट करते समय जल की एक पतली धार बनाकर मंतर जाप करते हुए जल चड़ाएं शिव लिंग पर कभी खड़े होकर जल नहीं चड़ाना चाहिए इसे भोलेनाथ सुईकार नहीं करते हैं बैटकर और शांक मन से जल अभिशेक करें शिव शम्भू की पूजा में शंक वर्जित है ऐसे में शिवलिंग पर जल चड़ाने के लिए शंक का इस्तिमाल ना करें शिव पुरान के अनुसार शिव जी ने शंक चूर नामत दैते का वद किया था ऐसा माना जाता है कि शंक उसी दैते की हडियों से बने होते थे हैं इसलिए शिव लिंग पर शंक से जल नहीं चड़ाना चाहिए आईए अब जानते हैं विभिन राशियों के अनुसार किस किस तरह से जल अभिशेक करें मेश राशी गंगा जल से शिव का जल अभिशेक करने पर सर्वकारे सिद्ध होंगे व्रिशिब राशी धन प्राप्ति के लिए जल में अक्षत मिलाकर शिवलिंग का जल अभिशेक करें मिथुन राशी गन्ये के रस से शिव का अभिशेक करने पर स्वभाग्य में वृद्धी होगी करक राशी शक्कर मिश्रित दूद से अभिशेक करने पर संतान सुक्की प्राप्ती होगी सिंग राशी जल में गुलाब का फूल डाल कर अभिशेक करने से आरोग्य का वर्दान ट्राप्थ होगा कन्या राशी शत्रू बादा से मुक्ती के लिए शिव पर गन्ने का रस चढ़ाएं तुला राशी पंचामरिच से भोले नात का अभिशेक करें इससे आर्थिक तंगी दूर होगी व्रिश्चिक राशी ग्रहों के अशुप प्रभाव से चुटकारा पाने के लिए घी से शंकर जी का अभिशेक करें धनू राशी व्यवाहिक जीवन में सुक शांती के लिए शहद से महादेव जी का अभिशेक करें मकर राशी व्यापार या नौकरी में परिशानी आ रही है तो गंगाजल या इत्र शिव जी को चढ़ाएं जल्द ही शुप परिनाम मिलेंगे कुम्ब राशी जनम मरन के चक्र से छुटकारा पाने के लिए गंगाजल से भगवान भोलेनात का रूद्र विशेक करना उत्तम माना गया है मीन राशी दूद में भांग और गन्ने का रस मिलाकर शिव जी का विशेक करें इससे आये के नए अफसर प्राप्थ होंगे धन्यवाद